नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस ड्रेसिना प्लांट के बारे में। तो दोस्तों, ये एक ड्रेसिना की वैरायटी है। इसको dragon dracaena भी कहते हैं और ड्रेसिना मार्गानोटा भी बोलते हैं। तो इस तरीके से इसकी कुछ शेप होती है, पतली पतली लीव्स होती हैं, वेरिगेशन लिए हुए। कई लोग इसको ट्राई कलर ड्रेसिना भी बोलते हैं क्योंकि इसमें तीन कलर का कॉम्बिनेशन होता है और बहुत ही अच्छा प्लांट सुंदर देखने में लगता है। इस तरीके से इसकी स्टेम होती है और इस कलर में ये होता है। कई कई नर्सरीज में ये केवल ग्रीन कलर में भी आता है। इसकी लीव्स केवल ग्रीन कलर की भी आपको मिल सकती हैं। तो ये ड्रेसिना जो होता है ट्राई कलर में, तो ये देखने में खूबसूरत तो लगता ही है। और यदि आप अपने बालकनी गार्डन में इसको रखेंगे तो आपकी बालकनी भी देखने में खूबसूरत लगेगी। और रखना कहाँ पर है इसको, तो दोस्तों ऐसी जगह रखना है जहाँ पर इसको सुबह की तीन से चार घंटे की सनलाइट मिल जाए। तेज़ धूप से इसको बचाना है दोस्तों, ज़्यादा ठंड से इसको बचाना है। यदि आप इसको डायरेक्ट सनलाइट में रख देंगे तो इसकी लीव्स जो हैं बर्न होने लगेंगी। तो इस तरीके के प्लांट्स को हमें हमेशा तीन से चार घंटे की धूप में ही रखना होता है। तो मेरा ये वैसे बालकनी में ही रहता है, मैं इसको आज ऊपर लेकर आई हूँ टेरेस पर, क्योंकि मुझे इस एक प्लांट से दो प्लांट बनाने हैं। स्टेम कटिंग से मैं इसके दो प्लांट बनाऊंगी और ये प्लांट मेरे पास लगभग ढाई साल से है और ढाई साल से मैं इसको देख रही हूँ, इसकी केयर कर रही हूँ, इसको ऐसी जगह रख रही हूँ जहाँ इसको तीन से चार घंटे की मॉर्निंग सनलाइट मिल जाए। तो इस तरीके से केयर करने से ये प्लांट हमारे पास रहता है। और नर्सरी में आपको ये साइज़ के अकॉर्डिंग पचास रुपये से सौ रुपये तक मिल सकता है। तो वैसे एरिया के हिसाब से आप देख सकते हैं, कहीं पर थोड़ा महंगा भी मिल सकता है, लेकिन अमूमन ये पचास से सौ रुपये में आराम से मिल जाता है। तो इसकी अगर यदि हम मिट्टी की बात करें तो इसको ऐसी मिट्टी आप दें जिसमें थोड़ा सा मॉइस्चर बना रहे, बिल्कुल सूखा ना हो। और रेतीली मिट्टी यदि इसको दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अपने गार्डन सॉइल में वर्मी कंपोस्ट के साथ साथ थोड़ी सी सैंड भी इसमें ज़रूर मिलाएं, जिससे कि इसमें पानी नहीं रुके और मिट्टी में मॉइस्चर जो है वो बना रहे। और यदि इसको हम ये बात करें कि कंपोस्ट कब कब देना है दोस्तों, तो कंपोस्ट इसको ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आपने यदि इसको कंपोस्ट दे दिया है, वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट सबसे बेस्ट रहता है, तो साल में दो बार आप इसको कंपोस्ट दे सकते हैं। और रखने की प्लेसमेंट की बात मैंने आपको बता ही दी है कि तीन से चार घंटे की मॉर्निंग सनलाइट इसको ज़रूरत होती है। पानी आपको तभी देना है जब ऊपर की मिट्टी जो है थोड़ी सी सूख जाए, और यदि आप बिल्कुल सूख जाता है तभी भी इसके मरने के चांस रहते हैं, तो इसमें ध्यान रखें कि नमी हमेशा बनी रहे। और इसकी कटिंग का समय होता है मेनली रेनी सीजन। अब इस समय मानसून चल रहा है तो मैं इसकी स्टेम कटिंग से इसका दूसरा प्लांट बनाऊंगी। मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि इसका दूसरा प्लांट बनाऊं, तो बस समय ही नहीं मिल पाता था, तो आज मैं इसको ऊपर लेकर आई हूँ टेरेस पर और इसका दूसरा प्लांट मैं अभी बनाऊंगी और आपके साथ शेयर भी करूंगी शॉर्ट वीडियोस में। तो आप वीडियो देखते रहें, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर भी करें। तो दोस्तों ये था आज का ड्रेसिना के ऊपर थोड़ा सा मैंने चर्चा की है और इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए happy gardening and good bye.